तो शाम आते आते मन कहने लग जाता है कुछ तड़कीला भड़कीला बनाया जाए। तो आज मतलब मैं बहुत ही मस्त चीज़ बना रही हूँ जो मुझे बहुत पहले बहुत पसंद हुआ करती थी, लेकिन मैंने इतनी खाई इतनी खाई इतनी खाई कि मैं उससे बोर हो गई। फिर मुझे लगा कि चलो अब फाइनली काफ़ी दिनों के बाद मैं ये खा रही हूँ। तो यहाँ ना मैंने स्पेशली ये चीज़ मंगाई थी बहुत पहले कि यार मेरे को ना अच्छे अच्छे से शेप वाले बिल्कुल frenchfries चाहिए। तो इसमें ना बड़े मस्त करते हैं, बस ये है कि इसमें दम बहुत लगती है और किसी किसी आलू के साथ तो जल्दी कट जाता है और किसी किसी आलू के साथ तो लगता है कि बस सारी दम निकल जाएगी। लेकिन हाँ, ये बहुत ही मस्त काम करता है। तो उसी से कट करने के बाद मैंने पानी लिया है और इसे खूब अच्छे से बॉईल किया है। उसमें डाला है मैंने नमक और उसके बाद मैं इसमें सारे जितने कटे हुए मेरे frenchfries थे वो डाल दूंगी और सिर्फ दो मिनट के लिए, आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ दो मिनट के लिए आपको इसे बॉईल करना है, बहुत ही हल्का। और जैसे ही दो मिनट हो जाए, सारा पानी निकालने के बाद पंखे के नीचे रख दो, सारा पानी अपने आप ही निकल जाएगा। और उसके ऊपर डालना है फिर कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट और इसको पूरी तरह से एकदम लपेट देना है उसमें, जिसमें ये काफ़ी क्रिस्प बने। ये काम अगर आप छन्नी पे करेंगे ना तो बहुत सही जाएगा, क्योंकि जितना एक्स्ट्रा होगा वो निकल जाएगा छन्नी से। अब मैंने यहाँ पे ना इसको फ्रीज़र में रखा है सिर्फ दो मिनट के लिए। उसके बाद मैंने एकदम गरम तेल में, एकदम गरम, आपने देखा ही, एकदम गरम तेल में मैंने इसको डाला है और इसको अच्छे से तला है। आपको यहाँ पे डालते ही ना चलाना है, क्योंकि अगर आपने नहीं चलाया तो सब सरफेस पे जाके चिपक जाएगा और सारे frenchfries जल जाएंगे। इसलिए आप इसको अच्छे से तलिए और तुरंत निकाल लीजिए। ऐसे ही करके क्या करना है, सब तल लेना है। उसके बाद जितना आपने बना के रखा था फिर इसको सेकंड बार तलना है, जिसमें ये बहुत ही मस्त क्रिस्प हो जाए। तो अगर आपको लगता है कि यार मुझे बहुत क्रिस्प नहीं चाहिए, सौगी खाना है तो एक ही बार सही है, लेकिन अगर आपको लगता है कि थोड़ा क्रिस्पी सा होना चाहिए तो बस आप दूसरी बार भी तलिए। और उसके बाद, और याद रखना है कि फ्लेम हाई होना चाहिए। अब यहाँ से मैं निकाल लूँगी, छन्नी पे रखे रहने दूंगी जिसमें तेल इसका अच्छे से निकल जाए। जैसे ही तेल सब निकल जाएगा उसे मैं दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है इसमें से, आपको लग रहा होगा कितना क्रिस्पी है। अब मैंने फिर से पैन में तेल ले लिया है, थोड़ा सा उसमें प्याज डाला है, कैप्सिकम, गाजर, थोड़ा सा कुचा हुआ मैंने गार्लिक डाला है और इसको अच्छे से चलाया है। और हाँ, हरी मिर्ची भी डाल दी है इस बार। और इसको अच्छे से चलाने के बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ थोड़ी सी देगी मिर्च, जस्ट फॉर द कलर। फिर नमक डाला है और इसे चलाते रहना है, जिसमें जो मिर्च है ना वो जले ना, अगर ये जल गई तो इसका टेस्ट बिल्कुल ही अलग आ जाएगा। अब बाद में मैंने क्या किया है ना, थोड़ी चिली सॉस डाली है रेड कलर वाली, और उसके बाद मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लावर और पानी का एक मिक्सचर बनाया था वो भी डाल दिया है इसमें, जिसमें काफ़ी थिक हो जाए। और फिर मैंने यहाँ टमाटो केचप डाली है, थोड़ी सी सोया सॉस डाली है और इसको चला दिया है। आप इसमें हनी का भी यूज़ कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पे थोड़ी सी शुगर डाली है। और उसके बाद ना जब ये अच्छे से पकने लग जाए, मैंने यहाँ पे सारे frenchfries डाल दिए हैं जो तले हुए थे। अब इसको बस चला लेना है। मतलब फाइनली हमारा इंतज़ार ख़त्म हुआ और जो रेसिपी है ना वो बिल्कुल ही बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। अब इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट डालना बाकी है, जो है सेसमे सीड्स। तिल डाल दो और उसके बाद इसकी प्लेटिंग कर दो।
मैं तो चली खाने, क्योंकि ये जो है ना बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लग रही है और पता है काफ़ी टेस्टी भी है यार। तो आप भी बनाओ, खाओ, पियो, मज़े करो और खुश रहो। मैं तो चली खाने।